So hi everyone, once again welcome back to my channel. My name is Shashi Kumar and currently I am a second year MBBS student. तो यार ये वीडियो हम आपको एक रियलिटी बता रहे हैं। जैसे आपने भी बहुत बार देखा हो कि यार बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं जो BIOLOGY में 360 आउट ऑफ 360 ला लेते हैं, और यार आपको लगता है यार मेरा क्यों नहीं आ रहा, मेरा तो मॉक टेस्ट में 280 ही रह जा रहा है, मेरा तो मॉक टेस्ट में 260 ही रह जा रहा है। तो यार देखो, मॉक टेस्ट का पेपर थोड़ा सा टफ होता है हर एक मॉक टेस्ट का, नीट का पेपर ईजी होता है, ये आपको मान के चलो। नीट में आपको कंप्लीटली एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन पूछा जाता है, वो भी ईजी ईजी। तो यार ये वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कैसे पॉसिबिलिटीज है, आप ला सकते हो। 40 डेज अभी बचा हुआ ना, इसमें 360 तो नहीं ला सकते हो यार, 340 आप ला सकते हो, लेकिन जैसे मैं बताऊंगा वैसे आपको करना पड़ेगा, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। देखो यार, कोई वीडियो मैं बनाता हूं तो आपको पता हो कि मैं पहले रियलिटी दिखाता हूं, पॉसिबिलिटीज दिखाता हूं क्या है कि नहीं पॉसिबल। आपके पास टोटल 11th कितने चैप्टर्स है, 22 चैप्टर। टोटल 12th कितने चैप्टर्स है, 16 चैप्टर। टोटल मिला कितने हो गए, 38 चैप्टर। हमारे पास दिन कितने हैं, 40 दिन, 40 दिन 38 चैप्टर। ये तो ऐसे ही दिख रहा है पॉसिबल कि यार एक दिन में एक चैप्टर आपको पढ़ना है, लेकिन ऐसा नहीं मेरे दोस्त। मेरे दोस्त आपको एक दिन में 3 से 4 चैप्टर पढ़ना है, आपको कोई भी चैप्टर स्किप नहीं करना है। जैसे बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि भैया फिजिक्स के ये चैप्टर स्किप कर देते हैं, मैं बोलता हूँ ठीक है कोई दिक्कत नहीं, भैया BIOLOGY के ये चैप्टर स्किप कर सकते नहीं, BIOLOGY का एक भी चैप्टर आपको स्किप नहीं करना है, क्योंकि BIOLOGY से स्कोर आता है मेरे दोस्त। जब भी आप BIOLOGY पढ़ने के लिए बैठो तो आपको 3 से 4 रिलेटेड चैप्टर पढ़ना है। लाइक मान लो भैया रिलेटेड चैप्टर क्या होगा, आप अगर प्लांट पढ़ रहे हो तो प्लांट का किंगडम, प्लांट का मॉर्फोलॉजी, प्लांट का एनाटॉमी, तीनों चैप्टर को साथ में पढ़ सकते हो। आप मान लो ह्यूमन, ह्यूमन फिजियोलॉजी पढ़ रहे हो तो ह्यूमन फिजियोलॉजी के 3-4 चैप्टर एक साथ पढ़ सकते हो, ठीक है। भैया वन शॉट वीडियो देखेंगे या नहीं? वन शॉट अगर आपको लगता है यार वन शॉट से एनसीईआरटी आपका कवर हो जाता है तो आप देखो, लेकिन यार मेरे मित्र ध्यान सुनना, अगर आप खुद से मेहनत करते हो ना, फोकस होकर एनसीईआरटी पढ़ते हो, खुद से क्वेश्चन अराइज करते हो, तो वो ज्यादा इफेक्टिव रहता है, ठीक है। अब बात करते हैं भैया रिवीजन। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज होता है रिवीजन। अगर आप बार बार रिवीजन करते हो, चैप्टर को कंसाइज वे में रिवीजन करते हो, तो आप बहुत अच्छा परफॉर्म कर पाते हो, ठीक है। देखो जब भी आप रिवीजन करना ना तो मेन फोकस आपका ये होना चाहिए कि यार रिवीजन के टाइम को घटाना है, तब जाके ना आप एक दिन में 4 से 5 चैप्टर पढ़ पाओगे। बट ऐसा भी नहीं कि रिवीजन के टाइम को घटा दिए और कुछ चीजें छूट गया, नहीं, आपको हर एक चीज को पढ़ भी लेना है एंड रिवीजन के टाइम को भी घटा देना मेरे दोस्त, ठीक है। ये कैसे होगा? Effective revision in less time, और लाइन बाय लाइन एनसीईआरटी का आपको पता भी चल जाना चाहिए। आपको क्या करना है ना, जब भी आप एनसीईआरटी लेके बैठ-, बैठो, ठीक है, एक पेन लेके बैठो, साथ में एक टाइमर लगा दो, ठीक है। उस टाइमर में टाइम चला दो कि यार 20 से 15 मिनट, 15 से 20 मिनट रहना चाहिए, ठीक है, उससे ज्यादा नहीं हर एक चैप्टर को। फिर एनर्जी में आओ कि यार अब 15 से 20 मिनट में मुझे चैप्टर कंप्लीट कर लेना, ठीक है। ऐसा नहीं कि डल, डल होकर पढ़ रहे हैं, नहीं, आपको ये कर लेना है। उसके बाद एनसीईआरटी का लाइन टू लाइन पे आपको फोकस करना है, ठीक है। भैया लाइन टू लाइन पे फोकस तो करते हैं, लेकिन पता नहीं चलता कि यार इस लाइन से क्वेश्चन बन पाएगा या फिर नहीं। हाँ, तो इसके लिए मैं आपको एक चीज सजेस्ट कर सकता हूँ। आप पार्थ गोयल को जानते हो ना, पार्थ गोयल, ठीक है, बहुत अच्छा रैंक लाया था और शायद उसका चैनल भी है यूट्यूब पे, ठीक है, आपको पता होगा, Biohack वो बनाए हैं, ठीक है, वो चीज आप यूज कर सकते हो free of cost. Free of cost उसके ऐप पे आपको Biohack मिल जाएगा, जहां पे line to line questions arise कर चुके हैं, वो केमिस्ट्री का भी एंड BIOLOGY का भी, BIOLOGY का भी एंड केमिस्ट्री का भी। रुको मैं दिखा दे रहा हूं आपको कैसे आपको करना है, एक मिनट, मेरे पास ऐप है उसका, वन सेकेंड, तो आप जैसे ही उसका ऐप खोलोगे ना, आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा। यहाँ पे जाओगे और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा स्टडी मटेरियल, ठीक है। स्टडी मटेरियल पे आप क्लिक करोगे, आपको केमिस्ट्री और बायोलॉजी दोनों के दिखेंगे, ठीक है। आप बायोलॉजी पे जाओ, केमिस्ट्री भी देख सकते हो, केमिस्ट्री भी है। बायोलॉजी पे जाओ, मान लो कोई भी चैप्टर मैंने लिया, ट्वेल्थ का कोई चैप्टर है, ठीक है, रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन, ठीक है, फिर रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म, फिर ये, ठीक है। अब यहाँ पे एक पीडीएफ डाउनलोड होगा, ठीक है, जहां पे आपको हर एक चैप्टर का लाइन टू लाइन, ठीक है, जैसे यहाँ पे रिप्रोडक्शन का यू कैन सी कि यार यहाँ पे line to line fill in the blanks type के क्वेश्चंस अराइज किए गए, ठीक है, फिल इन द ब्लैंक्स, ये ये आपके लिए बहुत बड़ी हेल्प हो जाएगी, ठीक है, हेल्प हो जाएगी। यू कैन रीड, यहाँ पे हर एक चैप्टर से अच्छे से line to line question arise किए गए हैं, वो भी fill in the blanks type. देखो मैं फिल इन द ब्लैंक्स पे क्यों फोकस कर रहा हूँ, क्योंकि यार बहुत बार ऐसा होता है ना कि आप पढ़ते तो हो, पढ़ते भी हो, लेकिन जब भी एग्जाम का समय आता है ना, जब भी आप मॉक टेस्ट पेपर अटेम्प्ट कर रहे होते हैं ना, तो आप कुछ ना कुछ एमसीक्यू के ऑप्शन पे डिपेंड हो जाते हो कि यार ऑप्शन मिलेगा तो हम छांट लेंगे, ऑप्शन मिलेगा तो हम छांट लेंगे, ऐसा सोचते हो ना। ये थोड़ा गलत होता है, क्योंकि यार बहुत बार ऐसा होता है कि आपको रिलेटेबल ऑप्शन नहीं मिलेगा, आप नहीं छांट पाओगे, तो आपको एग्जैक्ट पता भी होना चाहिए कि एग्जैक्ट क्या आंसर होगा इसका, तो उसके लिए फिल इन द ब्लैंक्स होता है, ठीक है। तो आप वैसा क्वेश्चंस करना, फाइन। तो यार ये ऐप आपको बहुत हेल्प करेगा, आपको इस ऐप का डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप डाउनलोड कर लेना, मैं डाल दूंगा। और एक और चीज़ यार, ये तो आपको पीडीएफ फॉर्मेट मिल गया, ठीक है। अगर आपको hardcopy लेना है तो आप Amazon का लिंक भी दिखेगा आपको, वहां से ले सकते हो, ठीक है। हाँ, एनसीईआरटी के line to line question arise किया है। अब बहुत बच्चे लाते हैं यार, मैंने देखा है पार्थ गोयल का, बहुत बच्चे 360 आउट ऑफ 360 लाए भी हैं, ठीक है। तो यू कैन यूज इट। अब जब भी आप पढ़ो, जब भी आप मान लो क्वेश्चंस अटेम्प्ट करो, मॉक टेस्ट पेपर अटेम्प्ट करो, तो कुछ भी आपको नया लगे तो वो चीज़ आपको एनसीईआरटी में ऐड करना है, फाइन। उसके बाद एवरी डे आपको थ्री चैप्टर मॉर्निंग में पढ़ना है, ठीक है, मॉर्निंग में पढ़ना है, ठीक है, और क्वेश्चन सॉल्व करना है इवनिंग में। अब क्वेश्चन भाई एटलीस्ट आप पीवाईक्यूज फिर से कर लेना, पीवाईक्यूज फिर से कर लेना, ठीक है। हाउ टू रीड चैप्टर्स, भैया चैप्टर पढ़ेंगे कैसे, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है। देखो मेरे पास मेरा खुद का एनसीईआरटी है, यू कैन सी यार किस कंडीशन में है अभी, बहुत बुरे कंडीशन में हो चुका है। जब भी आप चैप्टर पढ़ो तो पहले एक ओवरव्यू ले लो कि आपके चैप्टर में क्या क्या मुझे पढ़ना है, क्या क्या मुझे याद है, एक बार रिकॉल करो क्या क्या मुझे याद है, ठीक है, उसके बाद पढ़ना शुरू करो। और आपको पता होगा कि हर एक लाइन इंपॉर्टेंट। अब देखो एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है इंस्टेंट रिवीजन स्ट्रेटेजी। देखो मेरे, ये मेरा था, मैं भी जब भी पढ़ाई करता था, मैं, मैं जब तैयारी करता था तो जब भी मुझे ऐसा लगता था यार कि कोई चैप्टर मैं भूल रहा हूं, तो मैं उसी समय जाके एनसीईआरटी से पढ़ के आता था, ठीक है। वही चीज आपको भी करना है। Do not make short notes for the another day. अगर ऐसा होता है कि आप बार बार शॉर्ट नोट्स बनाते हो, मैं ऐसा बोलना चाह रहा हूं कि यार आप शॉर्ट नोट्स मत बनाओ, ठीक है। अभी अब ऐसा समय नहीं कि शॉर्ट नोट्स बनाओ, आपका एग्जामिनेशन हॉल में आप जाओगे, आपके साथ आपका दिमाग जाएगा, शॉर्ट नोट्स नहीं जाएगा, ठीक है। तो कुछ भी शॉर्ट नोट्स में ऐड करने से ज़्यादा बेहतर है कि आप दिमाग में ऐड करो, आप दिमाग में ऐड करो, क्योंकि यार दिमाग आपके साथ जाएगा, शॉर्ट नोट्स नहीं जाएगा। तो मेरे दोस्त अभी के समय में आप शॉर्ट नोट्स ना बना के ट्राई करना कि जो भी पढ़े दिमाग में डायरेक्ट जाए, बैठे, ठीक है। शॉर्ट नोट्स के भरोसे मत रहना। एनसीईआरटी में आप ऐड करो बट शॉर्ट नोट्स नहीं। उसके बाद मेमोरी बेस्ड चैप्टर्स आपको बार बार पढ़ना है और कॉन्सेप्चुअल चैप्टर्स उसके न्यूमेरिकल्स करना, लाइक जेनेटिक्स हो गया, जेनेटिक्स हो गया, जेनेटिक्स में क्या होता है, न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन आ जाते हैं एक आध दो, ठीक है, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस आते हैं, तो उसके क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस करो, ठीक है। अभी के समय ध्यान सुनना, आपको चैप्टर के रिवीजन को टाइम को घटाना है, एक दिन में आपको चार से पांच चैप्टर पढ़ना है, ठीक है, और यार ट्राई करना है कि उसको जितना हो सके कम करना है। और यार मैं अपनी बता दूं कि मैं ऐसा हो गया था लास्ट के जब सात से आठ दिन बचे थे ना, तो पूरा एलेवेंथ के एनसीईआरटी को एक दिन में पढ़ते थे, ठीक है। और ये तभी पॉसिबल है कि यार जब आप चैप्टर को विद इन टेन मिनट पूरा रिवाइज कर लोगे, तब जाके वो पॉसिबल है। तो मेरे मित्र आप भी कर सकते हो, ऐसा नहीं कि आप नहीं कर सकते, लोग कर लेते हैं, और अगर कोई भी काम को कोई और कर सकता है तो वो आप भी कर सकते हो, ठीक है, पॉसिबल है, इसलिए मैं आपको बताया।